मुंबई इंडियंस ने आखिरी बारह बॉल पर बनाए इक्यावन रन, home ground पर सबसे बड़ा स्कोर बनाए। सिद्धार्थ एक ओवर में तीन नो बॉल फेंकने वाले पहले स्पिनर।
आप देख रहे हैं द khabardar news. ये न्यूज चैनल नहीं, आपकी आवाज है। आवाज ऐसी जिसे ना कोई दबा सकता है ना झुका सकता है। हम करते हैं सबको खबरदार।
इंडियन प्रीमियर लीग यानी कि I P L के सत्रहवें सीजन में आखिरकार पांच बार की चैंपियन मुंबई इंडियंस का खाता खुल ही गया। टीम ने रविवार को अपने home ground पर अठारह हजार बच्चों के सामने दिल्ली कैपिटल्स को उनतीस रनों से हरा दिया। इस जीत में रोमारियो शेफर्ड का अहम योगदान रहा, जिन्होंने पारी के बीसवें ओवर में बत्तीस रन बनाए। गेंदबाजी में मुंबई के हीरो जसप्रीत बुमराह रहे, जिन्होंने बाईस रन देकर दो विकेट लिए। इसी के साथ वे मुंबई के लिए I P L में एक सौ पचास विकेट लेने वाले दूसरे गेंदबाज भी बन गए। MI ने वानखेड़े स्टेडियम में अपना हाईएस्ट स्कोर भी बनाया। मुंबई इंडियंस ने I P L इतिहास में रिकॉर्ड चौदहवीं बार दो सौ से ज्यादा रन के स्कोर को डिफेंड किया। टीम ने रविवार को दिल्ली के खिलाफ पहले बैटिंग करते हुए बीस ओवर में दो सौ चौंतीस रन बनाए। दिल्ली को फिर दो सौ पांच रन पर रोक भी दिया। MI से ज्यादा I P L में किसी भी टीम ने दो सौ से ज्यादा रन का स्कोर डिफेंड नहीं किया है। खास बात यह भी है कि MI के खिलाफ कोई भी टीम दो सौ या उससे ज्यादा रन का टारगेट अब तक चेज नहीं कर सकी है। मुंबई के पूर्व कप्तान रोहित शर्मा ने दिल्ली के खिलाफ एक कैच पकड़ा। इसी के साथ उनके I P L में सौ कैच भी पूरे हो गए। वे टूर्नामेंट में कैच की सेंचुरी लगाने वाले चौथे ही प्लेयर बने। उनसे पहले MI के कायरन पोलार्ड, सी एस के के सुरेश रैना और आर सी बी के विराट कोहली ऐसा कर चुके हैं। मुंबई इंडियंस ने अपने home ground वानखेड़े स्टेडियम में पचासवां I P L match जीता। इसी के साथ टीम एक ग्राउंड पर जीत की हाफ सेंचुरी बनाने वाली पहली I P L team बन गई। मुंबई के बाद कोलकाता नाइट राइडर्स ने अपने home ground Eden Garden stadium में अड़तालीस मैच जीते हैं। चेपॉक में सैंतालीस जीत के साथ चेन्नई सुपर किंग्स तीसरे नंबर पर है। मुंबई इंडियंस ने दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ अपने करियर का एक सौ पचासवां मुकाबला जीता। इसमें I P L के साथ चैंपियंस लीग टी ट्वेंटी में मिली जीत भी शामिल है। टी ट्वेंटी में सबसे ज्यादा जीत के मामले में चेन्नई सुपर किंग्स एक सौ अड़तालीस रन के साथ दूसरे नंबर पर है। Team India T twenty format में एक सौ चालीस रन की जीत के साथ तीसरे नंबर पर है।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं? ए पी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.